Students, welcome to my class. आज का हमारा चैप्टर है chapter number one, introduction to biology, और टॉपिक है Molecular Level। आज हम Molecular Level के बारे में बात करेंगे। In organisms, bioelements usually do not occur in isolated forms, rather they combine through ionic or covalent bonding. कह रहा है कि जानदारों में बायो एलिमेंट्स अलग-अलग नहीं पाए जाते, बल्कि वो आयोनिक या कोवलेंट बॉन्डिंग के ज़रिए आपस में जुड़े होते हैं। बायो एलिमेंट्स हमने बात की थी पिछले टॉपिक में कि जो कुदरती तौर पर 92 एलिमेंट्स पाए जाते हैं, उन 92 एलिमेंट्स में से 16 एलिमेंट्स को हम बायो एलिमेंट्स कहते हैं, क्योंकि वो जानदारों के अजसाम का मादा बनाने में हिस्सा लेते हैं। तो वो जो 16 बायो एलिमेंट्स हैं जानदारों में, वो अलग-अलग नहीं पाए जाते, बल्कि वो आपस में आयोनिक या कोवलेंट बॉन्डिंग के ज़रिए जुड़े होते हैं। The stable particle formed by such bonding is called as molecule or biomolecule. और इस तरह की बॉन्डिंग से बनने वाला जो मुतवाज़न पार्टिकल है उसे हम मॉलिक्यूल या फिर बायोमोलिक्यूल कहेंगे। चूँकि बायो एलिमेंट्स आपस में मिल रहे हैं, इस वजह से जो मॉलिक्यूल बनेगा उसे फिर हम कहेंगे बायोमोलिक्यूल। तो हम कह रहे हैं कि जानदारों में जो बायो एलिमेंट्स हैं वो अलग-अलग नहीं पाए जाते, बल्कि वो आयोनिक या कोवलेंट बॉन्डिंग के ज़रिए आपस में जुड़े होते हैं, और इस बॉन्डिंग से बनने वाले मुतवाज़न पार्टिकल को मॉलिक्यूल या फिर बायोमोलिक्यूल कहा जाता है। A molecule is the smallest part of a compound that retains the properties of that compound. एक मॉलिक्यूल किसी कंपाउंड का वो छोटा तरीन हिस्सा है जिसमें उस कंपाउंड की तमाम तर खसूसियात मौजूद होती हैं। तो स्टूडेंट्स, हमने बात की Molecular Level के बारे में कि जानदारों में बायो एलिमेंट्स अलग-अलग नहीं पाए जाते, बल्कि वो आयोनिक या कोवलेंट बॉन्डिंग के ज़रिए आपस में जुड़े होते हैं, और इस तरह की बॉन्डिंग से बनने वाले मुतवाज़न पार्टिकल को मॉलिक्यूल या फिर बायोमोलिक्यूल कहा जाता है। चूँकि बायो एलिमेंट्स मिल रहे हैं, इस वजह से जो मॉलिक्यूल बनेगा उसे हम कहेंगे बायोमोलिक्यूल। एक मॉलिक्यूल किसी कंपाउंड का वो छोटा तरीन हिस्सा होता है जिसमें उस कंपाउंड की तमाम तर खसूसियात मौजूद होती हैं।
An organism is formed by enormous number of biomolecules of hundreds of different types. एक जानदार सैकड़ों इकसाम के मुख्तलिफ बायोमोलिक्यूल से मिलकर बना होता है। Biomolecules are classified as micromolecules and macromolecules. Biomolecules को हम दो ग्रुप्स में तकसीम करते हैं, यानी कि माइक्रोमोलिक्यूल्स और macromolecules. Micromolecules are with low molecular weight. Micromolecules का मॉलिक्यूलर वेट कम होता है, ईजी ग्लूकोज एंड वाटर, जैसे कि ग्लूकोज और वाटर। तो माइक्रो का मतलब है छोटा, यानी कि माइक्रोमोलिक्यूल्स छोटे मॉलिक्यूल्स, ऐसे मॉलिक्यूल्स जिनका मॉलिक्यूलर वेट कम होगा। इसमें हमने एग्जांपल्स देखी ग्लूकोज और वाटर की। Macromolecules are with high molecular weights. Macromolecules का मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा होता है, e g starch, proteins, lipids etcetera. जैसे कि स्टार्च, प्रोटीन्स और लिपिड्स वगैरह, इनका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा होता है, इस वजह से इन्हें हम कहते हैं मैक्रोमोलिक्यूल्स। मैक्रो का मतलब है बड़ा, मॉलिक्यूल मीन बड़ा मॉलिक्यूल, ऐसा मॉलिक्यूल जिसका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा होगा। तो स्टूडेंट्स, हमने बात की कि एक जानदार मुख्तलिफ इकसाम के सैकड़ों मॉलिक्यूल से मिलकर बना होता है। मॉलिक्यूल्स को हम दो इकसाम में तकसीम करते हैं, micromolecules and macromolecules. Micromolecules का मॉलिक्यूलर वेट कम होता है, जैसे कि ग्लूकोज और वाटर, और मैक्रोमोलिक्यूल्स का मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा होता है, जैसे कि स्टार्च, प्रोटीन्स और लिपिड्स वगैरह। तो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हमने पढ़ा है Molecular Level को। Molecular Level के बारे में बात की कि जानदारों में बायो एलिमेंट्स अलग-अलग नहीं पाए जाते, बल्कि वो आयोनिक या कोवलेंट बॉन्डिंग के ज़रिए आपस में जुड़े होते हैं, और इस तरह की बॉन्डिंग से बनने वाले मुतवाज़न पार्टिकल को हम कहते हैं मॉलिक्यूल या फिर बायोमोलिक्यूल। और एक मॉलिक्यूल किसी कंपाउंड का वो स्मॉलेस्ट पार्ट है जिसमें उस कंपाउंड की तमाम तर खसूसियात मौजूद होती हैं। एक जानदार मुख्तलिफ इकसाम के सैकड़ों मॉलिक्यूल से मिलकर बना होता है। मॉलिक्यूल्स को हम दो इकसाम में तकसीम करते हैं, micromolecules and macromolecules. Micromolecules का मॉलिक्यूलर वेट कम होता है, जैसे ग्लूकोज और वाटर, और मैक्रोमोलिक्यूल्स का मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा होता है, जैसे कि स्टार्च, प्रोटीन्स और लिपिड्स। आज के टॉपिक से related questions. Define molecule, molecule की तारीफ करें तो इसमें आप बताएंगे कि जानदारों में बायो एलिमेंट्स अलग-अलग नहीं पाए जाते, बल्कि वो आयोनिक या कोवलेंट बॉन्डिंग के ज़रिए आपस में जुड़े होते हैं, और इस तरह की बॉन्डिंग से बनने वाले मुतवाज़न पार्टिकल को हम मॉलिक्यूल या बायोमोलिक्यूल कहते हैं। एक मॉलिक्यूल किसी कंपाउंड का वो स्मॉलेस्ट पार्ट है जिसमें उस कंपाउंड की तमाम तर खसूसियात मौजूद होती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है differentiate between micro and macro molecule. Micro और मैक्रो मॉलिक्यूल्स में डिफरेंशिएट करना है, फ़र्क करना है। तो माइक्रो मीन स्मॉल, छोटा, यानी कि माइक्रो मॉलिक्यूल्स ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनका मॉलिक्यूलर वेट कम होगा, जैसे कि वाटर और ग्लूकोज। और इसी तरह मैक्रो मॉलिक्यूल्स, मैक्रो मीन बड़ा मॉलिक्यूल, यानी कि बड़ा मॉलिक्यूल, ऐसे मॉलिक्यूल्स जिनका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा होता है, जैसे कि स्टार्च, लिपिड्स और प्रोटीन्स। आपकी बुक जहां से आपने इस टॉपिक को प्रिपेयर करना है। तो स्टूडेंट्स, हमने बात की Molecular Level की। सबसे पहले हमने मॉलिक्यूल की डेफिनेशन की। मॉलिक्यूल की डेफिनेशन में आपको ये ऊपर साइड इंफॉर्मेशन नज़र आ रही है, ये भी आपने लिखनी है। इसी तरह फिर हमने बात की कि एक जानदार मुख्तलिफ इकसाम के सैकड़ों मॉलिक्यूल से मिलकर बना होता है। और फिर हमने मॉलिक्यूल की टाइप्स के बारे में बात की, यानी माइक्रो मॉलिक्यूल्स और मैक्रो मॉलिक्यूल्स। स्टूडेंट्स, ये था आज का हमारा टॉपिक, आपने इसको अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना है। Thank you students.